हेलो दोस्तों, welcome back. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं boat neck side dart suit की cutting. तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल कीजिए ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले हम इसका साइज़ को समझ लेते हैं, किस तरीके से इसका साइज़ है। लंबाई है पैंतालीस इंच, ठीक है। चेस्ट है छत्तीस इंच, डेढ़ इंच प्लस करेंगे, बॉडी मेज़रमेंट है। अपर चेस्ट है साढ़े पैंतीस इंच, यहाँ पे भी डेढ़ इंच ही प्लस करेंगे। कमर है अट्ठाईस इंच, तीन इंच इसमें भी प्लस करेंगे। शोल्डर है पंद्रह इंच, स्लीव्स को होल्ड कर देते हैं। आर्मोल है साढ़े सोलह इंच, हिप है उनतालीस इंच, उनतालीस इंच रेडी है, इसमें कोई लूजिंग हम ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। फ्रंट क्रॉस है साढ़े बारह इंच, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ठीक है। बैक क्रॉस है पंद्रह इंच, ठीक है, बैक क्रॉस पंद्रह इंच। फ्रंट नेक है साढ़े सात इंच, इसकी ज़रूरत अभी हमें नहीं पड़ेगी। शोल्डर टू वेस्ट है चौदह इंच, ये देख सकते हैं जो हम कमर का निशान लगाते हैं शोल्डर टू वेस्ट का, ठीक है। उसके बाद जो है नीचे है शोल्डर टू हिप, चाक का जो निशान लगाते हैं शोल्डर टू हिप का निशान निशान जो लगाते हैं उसका साइज़ है ये। डार्ट पॉइंट है साढ़े नौ इंच। तो चलिए आज का हम वीडियो शुरू करते हैं cutting. वीडियो को ध्यान से देखना है आपको। एक निशान आपको यहाँ पे लगा लेना है शोल्डर के पास, ठीक है। स्टार्टिंग इसी निशान से करना होता है। अब हमें जो निशान लगाना है वो लगाना है लंबाई का। जो भी लंबाई है उसके हिसाब से लगाएंगे। पैंतालीस इंची लंबाई है तो साढ़े पैंतालीस इंच पे हमें निशान लगाना होगा इसका, ठीक है। तो हम साढ़े पैंतालीस पे निशान लगा लेते हैं। अब हमें निशान लगाना है आर्मोल के लिए। तो आर्मोल का निशान हम सवा सात इंच पे लगाएंगे, साढ़े सोलह इंच आ जाएगा। शोल्डर टू वेस्ट चौदह इंच है तो हम पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे, क्योंकि हम साइड में डाट डाल रहे हैं इसीलिए हमें हाफ इंच ही ज़्यादा चाहिए, ठीक है। शोल्डर टू हिप बाईस इंच ही है, साढ़े बाईस पे निशान लगाएंगे, ठीक है। अब इस निशान को हमें सीधा ड्रॉ कर लेना है इस तरीके से। एक चैनल मैंने और बनाया है जिसका नाम है राशिद डिज़ाइन मेकर, जिस पे आपको स्टिचिंग की वीडियो मिलेगी, डिज़ाइनिंग सारे वीडियो मिलेंगे। तो आपको उस चैनल को भी आपको सब्सक्राइब कर लेना है। ये निशान हमारा कंप्लीट लग चुका है। तो अब हम निशान लगाएंगे डाट पॉइंट का। डाट पॉइंट साढ़े नौ है, दस इंच पे निशान लगाएंगे, ठीक है। इस तरीके से पौने चार इंच ही लगाएंगे यहाँ पे निशान, ठीक है। साइड का डाट लेने के लिए इस निशान को लगाना ज़रूरी है। डेढ़ इंच ही आगे बढ़ा करके निशान लगाएंगे आप, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से, यहाँ से थोड़ा सा तिरछा रखना है आपको, ठीक है।
शोल्डर शोल्डर है पंद्रह इंची, तो साढ़े सात इंच पे निशान लगाएंगे, ठीक है। इस तरीके से गले का ब्रॉड हम रखेंगे ग्यारह इंची, तो पाँच इंच पे हमें निशान लगाना होगा। थोड़ा ब्रॉड में ही रखें आप इसको। फ्रंट क्रॉस है साढ़े बारह इंची, तो सवा छः इंच पे हम निशान लगाएंगे, ठीक है। अपर चेस्ट अपर चेस्ट है साढ़े पैंतीस इंची, डेढ़ इंची इसमें ऐड करेंगे, ठीक है, तो सैंतीस इंची हो जाएगा। सैंतीस का चौथा हिस्सा होता है सवा नौ इंच, तो हम सवा नौ इंच पे एक निशान लगा लेंगे, ठीक है। इस तरीके से एक निशान आपको लगा लेना है। बैक क्रॉस बैक क्रॉस है पंद्रह इंची, पंद्रह इंच में मार्जिन दे करके ऐड करना है। कमर है इसकी अट्ठाईस इंची, अट्ठाईस और तीन इकतीस होता है, लेकिन हम बत्तीस पे निशान लगाएंगे इसका, आठ इंच पे, ठीक है। थोड़ी सी लूजिंग इसको ज़्यादा चाहिए। हाफ इंची आगे बढ़ा करके एक निशान लगाना है। हिप है इसकी उनतालीस इंच, तो पौने दस इंच पे हमें निशान लगाना होगा, ठीक है। सेम निशान हमें घेरे में भी लगाना है, पौने दस इंच, ठीक है। किसी को अगर घेरा ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं, वरना हिप के अकॉर्डिंग। चेस्ट है इसका छत्तीस इंच, डेढ़ इंची प्लस करेंगे तो साढ़े सैंतीस होगा, तो साढ़े आठ में एक सूत कम पे निशान लगाएंगे हम, ठीक है। एक निशान हमें यहाँ लगाना है शोल्डर डाउन का। ये आप देख सकते हैं जिस तरीके से मैं शोल्डर डाउन कर रहा हूँ इसी तरीके से आपको करना है, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा आपको नीचे रखना है, ठीक है, नहीं तो शोल्डर आपका ऊपर निकलेगा बाहर। इसी तरीके से आपको निशान लगाना है जब भी आप बोट नेक सूट काटे तो। आर्मोल का निशान हम लगा लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपको स्केल रख करके आपको निशान लगा लेना है। बैक क्रॉस का भी आपको निशान लगा लेना है इस तरीके से, ठीक है। अब हम लगा लेते हैं गले का निशान। गले का डीपनेस रखेंगे हम चार इंच, ठीक है। इसी तरीके से बोट नेक का निशान लगाना है और इस तरीके से शेप दे देना है, ठीक है। तो ये हमारा बोट नेक का निशान लग चुका है, ठीक है। आर्मोल को भी हम राउंड कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से। ये हमारा आर्मोल का भी निशान लग चुका है। एक बार हम आर्मोल को नाप करके देख लेते हैं, सवा आठ इंची आ रहा है, मतलब साढ़े सोलह इंची आर्मोल रेडी आ जाएगा, ठीक है। इस निशान पे आ जाएगा, ठीक है। अब हमें निशान लगाना है साइड का। साइड से पहले हम जो है डाट का निशान लगाएंगे, ठीक है। साइड का निशान हमें बाद में लगाना होगा, तो डाट का निशान लगा लेते हैं इस तरीके से, ठीक है। थोड़ा सा तिरछा रखेंगे इसको, स्ट्रेट भी रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा तिरछा ही रखें। डाट सवा इंची या डेढ़ इंची का आप रख सकते हैं, ठीक है। और इस तरीके से आपको क्रॉस करके निशान लगा लेना है।
एक निशान आपको बीच सेंटर में भी लगा लेना है डाट का, ठीक है, इस तरीके से। तो ये हमारा डाट का निशान कंप्लीट लग चुका है। अब हमें लगाना है साइड का निशान। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, इसी तरीके का स्केल हो आपके पास निशान लगाने के लिए, ठीक है। ये थोड़ा पीछे की तरफ से निशान लगाएंगे तभी डाट का निशान आपस में मिलेगा, ठीक है। मार्जिन का निशान हम लगा लेते हैं, ठीक है। हालांकि हमारे हमें इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं लगा लेता हूँ आपको दिखाने के लिए कि डेढ़ से पौने दो इंच का मार्जिन साइड में होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। हिप एरिए का आपको इस तरीके से आपको निशान लगाना है, ठीक है, इस तरीके से। यहाँ पे थोड़ा सा शेप दे देंगे, ठीक है। मार्जिन का निशान यहाँ भी लगा लेना है, आपको ज़रूरत नहीं है तो आप नहीं भी लगा सकते, सीधा कट कर सकते हैं आप इसको, ठीक है। हिप से जो है घेरे के पास सीधा स्ट्रेट आपको निशान लगाना होगा, ठीक है। एक बार हम इस तरीके से निशान लगा लेते हैं, ठीक है। यहाँ से आपको सीधा निशान लगा देना है, ठीक है, इस तरीके से जैसे कि मैं लगा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे हमारा चाक बन जाएगा। कंप्लीटली हमारा सूट का निशान लग चुका है। तो अब हम इसको कट कर लेंगे, ठीक है। पहले मैं आपको कंप्लीट निशान दिखा देता हूँ सूट का किस तरीके से लगा हुआ है, ठीक है। पूरी लेंथ आप मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से हमने सूट का निशान लगाया है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। अब हम इसको जो है कट कर लेंगे। बैक गले का हम निशान लगा लेते हैं। बोट नेक फ्रंट और बैक से दोनों ही गला सेम होता है, इसमें कोई भी फ़र्क नहीं होता है। अब हम लगाएंगे बैक डाट का निशान। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, डाट के नीचे निशान हमने लगाया है, ठीक है। चार इंच ही रखेंगे, ठीक है। इस तरीके से आपको एक निशान यहाँ लगा लेना है चार इंच पे। डाट की लंबाई नौ इंच या साढ़े नौ इंच आप रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी आपको चार इंच पे निशान लगा लेना है। डाट का निशान आपको इस तरीके से सीधा लगा लेना है, ठीक है। और इस तरीके से आपको डाट की जगह बना लेनी है, ठीक है।
एक यहाँ निशान लगाना है, एक इस तरीके से निशान लगाना है, ठीक है। बीच का जो सेंटर है वो कम से कम एक इंच का आपका डाट होना चाहिए, ठीक है। तो हमारा कंप्लीट निशान डाट का लग चुका है। अब हमें जो है फ्रंट आर्मोल को कट करना है, निशान पे ही कट करना है, ठीक है। इस तरीके से निशान आपका परफेक्ट होना चाहिए, तभी आप इस तरीके से निशान पे काटेंगे, ठीक है। फ्रंट आर्मोल हमारा कट चुका है। डाट को आपको इस तरीके से फोल्ड कर देना है, ठीक है, जैसे मैं कर रहा हूँ। और आपको यहाँ पे जो है ध्यान से देखना है। इस तरीके से मिलाने के बाद आपको प्रेस से इसको जो है बैठा लेना है, ठीक है, सही से देख करके। उसके बाद आपको यहाँ पे एक प्रेस से बैठा लेना है इसको। इस तरीके से आपको प्रेस लगा लेना है, ठीक है। बढ़िया से सेटिंग करने के बाद आप ये जैसे देख रहे हैं कि मैं कर रहा हूँ, इसी तरीके से आपको भी करना है, ठीक है, सेटिंग, ठीक है। उसके बाद जो है हमें बैक क्रॉस का निशान लगाना होगा, ठीक है। बैक का आर्मोल हमें दोबारा काटना होगा। ये सब होने के बाद अब हमें लगाना है बैक क्रॉस का निशान। पंद्रह इंची है, साढ़े सात इंची पे मार्जिन ऐड करके निशान लगाना है और इस तरीके से राउंड कर देना है, ठीक है, बैक क्रॉस के आर्मोल को। और इसी निशान पे हमें कट कर देना है, ठीक है। इस तरीके से निशान आपको सही लगाना है, तभी आप निशान पे काट सकते हैं, ठीक है। एक कुटका आपको यहाँ पे लगा लेना है, एक कुटका यहाँ लगा लेना है, ठीक है। तो सूट की cutting जो है हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो सो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसकी जो स्लीव्स है वो आप अपने अकॉर्डिंग cutting कर सकते हैं। Thank you.